नमस्कार दोस्तो मेरे नमा मुक्स प्रड़ोकर, आज का मारे यह वीडियो रहने वाला है कि जब भी हमें कोई अपना क्लाइंट व्यबसाइट बताता है कि आपको पार सेम इसे परकार की व्यबसाइट बनानी है तो हमें ज़रुवत पड़ती है कि हम इस व्यबसाइट के य सकते हैं और वीडियो सा लगा तो अच्छा लगे तो लाइक करें और अच्छा नहीं लगे तो डिस्टाइक करें और यह वीडियो देखने के लिए हमारी चैनल को सुस्क्राइब करें font की size and font कौन सा है वो जानने के लिए आपको करना क्या है Google में जाना है और search करना है what font extension what font extension यह जो आ रहा है इसे आप इस पर क्लिक करें और यह जो आप logo देख सकते हैं what font का और a to chrome कर दीजिए जैसे ही आप a to chrome करते हैं तो आपको यहाँ पर दिखाई देता है add extension अब आप यहाँ देख सकते हैं यह यहाँ पर add हो चुका है ठीक है अब हम इस website पर जाते हैं इसको एक वार pin कर लेते हैं अगर यहाँ पर add नहीं होता है तो आप यह जो symbol लिखाई दे रहा है इस पर आएंगे और यहाँ पर देखेंगे तो इसको pin कर देना है जैसे ही आप pin करोगे तो उपर आजाएगा ठीक है अब हमें जिस भी website का font देखना है उस पर आना है और यहाँ पर आने के बाल में what font वाला है यह symbol लिखाई दे रहा है इस पर अपने को एक वार click करना है जैसे click करेंगे तो आप यह देख सकते हैं जिस भी font पर लेके जाएंगे उस font की क्या नाम है वो बता दिया जाएगा और अगर हमें size देखनी है क्या size में वो font यूज हो रहा है जैसे हम इस पर click करेंगे तो यह सारी की सारी दिखाई देगा size 40 पिक्सल और font का color क्या है वो बता दिया गया है और weight style normal है और font है वो बता दिया जाएगा जिस भी font पर ले जाके आप करोगे वो आपको बता दिया जाएगा आप यह आप देख सकते हैं यह color code भी यहाँ पर इस परकार से आप अपने competitor या अपने जो भी customer की website के लिए बनाते हैं जिस भी website के clone करते हैं तो वह आप check कर सकते हैं उसके बाद में exit what count करके आप वह चेक कर सकते हैं यह वीडियो कैसा लगा अच्छा लगा तो लाइक करें और अच्छा नहीं लगा तो कमेंट करके अपता वीडियो के notification मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में धन्यवाद